Krishan Pal Gurjar केंद्र सरकार में मंत्री हैं। इनके एक रिश्तेदार पर दबंगई का आरोप लगा है। नाम है Amar Chaudhary. मंत्री कृष्णपाल गुर्जर के भांजे हैं। आरोप है कि 17 जुलाई को Amar Chaudhary ने Haryana के Faridabad में पुलिस चौकी के अंदर ही एक युवक की डंडों से पिटाई कर डाली। वे लहूलुहान हो गया। आरोप है कि ये सब कुछ पुलिस वालों के सामने ही हुआ। बाद में पुलिस ने युवक को अस्पताल में भर्ती कराया। जो शख्स के साथ Amar Chaudhary का झगड़ा हुआ, उनका नाम Pranav Wadhawan है। वे engineer हैं, एक automobile company में काम करते हैं। Aaj Tak के Sachin Gaur की एक रिपोर्ट के मुताबिक Pranav की कृष्णपाल गुर्जर के भांजे Amar Chaudhary से जान पहचान थी। Amar Chaudhary को कार आदि खरीदने के सिलसिले में अक्सर Pranav से मदद की जरूरत पड़ती थी। कभी गाड़ियों की जल्दी डिलीवरी को लेकर तो कभी गाड़ियों पर डिस्काउंट के लिए। सब ठीक ठाक चल रहा था। एक दिन Pranav को Amar Chaudhary से कुछ काम पड़ा। उन्होंने फोन भी किए, लेकिन Amar Chaudhary ने वे काम नहीं करवाया। इसके बाद Pranav ने अमर को एक मैसेज भेजा। इसमें लिखा था, मैं आगे से आपको कोई काम नहीं बोलूंगा। बस फिर क्या, इस मैसेज को पढ़कर मंत्री जी के भांजे का पारा चढ़ गया। मैसेज मिलने के बाद Amar Chaudhary ने Faridabad सेक्टर 28 पुलिस चौकी इंचार्ज के जरिए Pranav को बुलवाया। आरोप है कि जब Pranav वहां पुलिस चौकी पहुंचे तो अमर ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर उनकी बेरहमी से पिटाई कर दी। Pranav ने Amar Chaudhary पर कई आरोप लगाए। उन्होंने Aaj Tak से कहा कि मेरा काम न होने के बाद मेरी Amar Chaudhary से थोड़ी बहस हो गई। इस पर उन्होंने मुझे किसी दूसरे से जान से मारने की धमकी दिलवाई। इसके बाद मुझे पुलिस चौकी सेक्टर 28 से फोन आया कि जल्दी से चौकी आ जाओ, तुम्हारे खिलाफ शिकायत है। जब मैं वहां पहुंचा तो Amar Chaudhary और उनके दोस्त घात लगाए बैठे थे। उन्होंने पुलिस के सामने ही मुझे मारना शुरू कर दिया। जब मेरे सर से खून निकलने लगा तब दो पुलिस वालों ने बीच बचाव कराया। हैरानी की बात यह है कि ये पूरा वाकया पुलिस चौकी में पुलिस वालों के सामने हुआ। खून से लथपथ Pranav को पुलिस वालों ने अस्पताल पहुंचाया, जहां उनके सर में छह टांके आए हैं। उनका अस्पताल में इलाज चल रहा है। मामला हाई प्रोफाइल है, इसलिए पुलिस के आला अधिकारी कुछ बोलने को तैयार नहीं है। मौके पर मौजूद एक हवलदार ने Aaj Tak से बात की। उन्होंने कहा कि हमें लगा था कि ये लोग बातचीत और सुलह समझौते के लिए इकट्ठे हुए हैं, लेकिन वहां जमा लोगों ने Pranav की पिटाई शुरू कर दी। हमने मुश्किल से उन्हें बचाया। अब पुलिस घायल के बयान के आधार पर आगे की कार्रवाई करने की बात कह रही है। देखने की बात यह होगी कि पुलिस किस तरह से इस मामले को आगे बढ़ाती है। बता दें कि इससे पहले साल 2015 में केंद्रीय मंत्री कृष्णपाल गुर्जर के भतीजे उत्कर्ष चौधरी पर अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक युवक को ओल्ड Faridabad police station में पीटने का आरोप लगा था। तब मामले ने बहुत तूल पकड़ा था। उसके बाद इलाके के डीसीपी और एसएचओ का तबादला कर दिया गया था। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी अमित ने। आप सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस की वजह से देश में हालात कुछ ठीक नहीं है। आप लोग भी सुरक्षित रहिए, अपने घरों के अंदर रहिए। घर से बाहर सिर्फ तभी निकले जब कोई ज़रूरी काम हो। जब भी आप अपने घर से बाहर निकलें तो मास्क ज़रूर लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। अगर आपने अब तक वैक्सीन की डोज नहीं ली है तो वैक्सीन भी ज़रूर लगवा लें। आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। शुक्रिया।